तो हेलो स्ट्रेंट कैसे हो पाप की पड़ाई बहुत अची चलिए होगी तो में इस वीडियो में जो भी चैप्टर नमबर 10 है क्लास 9 साइन्स का ग्रैविटेशन तो हम उसके MCQ को इस वीडियो में करने वाले हैं वीडियो के स्टार्ट करते हैं विडियो टाइम वेस्ट किये तो मैं आपको बता दू यह को सन का बस किकूशन को देखने हैं तो आपका न्यूटन का एक एक्स्पेरिमेंट्ट आपको मिलेगा उन्होंने क्या गया था एक पिसा टाओर पर एक भारी चीज जो जैसे खर्बूज ले ले और एक अंडा ले ले तो अगर इन दोनों चीजों को गिराया जागा पीसा टाउर से तो जाहिर सी बात है अगर आपको पूछा जाए तो आप क्या बोलेंगे खर्बूज पहले गिरेगा बट इन एक्सपेरिमेंट यह पाए गया कि जो जितनी भी जो भी प्लानेट की अगर मान ले अर्थ की अगर 10 है तो जो भी भारी आप्जेक हो या as अब्जेकल सबके लिए ग्राउंड को टच करेंगे तो ग्राविटी का जो वैलू अफ एक्वेटर एंड पोल इस लिस्ट ऑन इक्वेटर इट इंक्रीज़ फॉम पोल टू इक्वेटर तो आपको बताना है तो आप सेम देखिए अर्थ की जो लगभा के स्ट्रक्चर होती है यह ऐसे होती है यह ऐसे ऐसे उस पे जो मेरीडियन बने होते हैं यह बने है तो आपको ना पता हो तो मैं बतादू तो होती है घ्राविटी है फोर्स होता है वह वह दिस्टेन्स के स्क्वाइर की प्र पोर्पोर्शनल होता है तो जो एक झ seven और यह Sum but बहुत कम हो जाएगा तो इस लिस्ट ऑन इक्वेटर पर हमें सा कम रहेगा जाज बिकॉज इक्वेटर की यह डिस्टेंस देखिए सेंटर से कितनी जादा दूर आती है बट यह पर पोल्स पर नजदीक हो जाता है तो यह हमारा एंसर हो जाएगा तो हम नेक्स देखते हैं को दो यहां पर आपको का मैं सीसके फर्मूलाबी ऑफ हो ऑन और को कर से सही तो जो भी हमारा question number 3 का इसका option number A सही हो जागा तो अगर आप formula लिखके देखते हैं यह हो जाता है इसमें ज़्यादा formula दिये हुए है बस यह आपको formula F is equal to G into M1 into M2 by R square तो इस formula को आप एकदम से याद कर लेंगे just because आपको यहां तक ही पीछा नहीं छोड़ेगी आगे बहुत जगह काम आती है इससे मिलता जुलता आपको columns जो ही force है वह भी देखने को मिलेगा class 12 में तो भी आप देख लेंगे एक यहां पर formula यह आती है force is equal to mass into acceleration होता है तो आपको force के यहां पर आपको force लिखना है आप यहां force के जाप पर weight कर सकते हैं क्योंकि weight is the type of force and weight is equal to mass into acceleration के जापर G लिख सकते हैं तो यह बस दो formula आपको यहां पर देखने को मिल जाते है तो next question देखते है question number 4 अब्वाइज वर्लिंग स्टोर्ण टाइट टुए स्टिंग इन होरिजेंटल सर्कूलर पाथ इफ़ इस टिंग ब्रेक्स तो विल कंटिन्यू तो मूव इन सर्कूलर पाथ यह एकदम बखवास सा जो भी option है यह दिया हुआ question number 4 का विल मूव एलॉंग एस्टेट लाइन टौर्ण सेंटर अब सर्कूलर पाथ विल मूव एलॉंग एस्टेट लाइन टेंजेंशल तो यहां पर सी हमको सही मिलगी option दी पढ़ने की जोड़त नहीं मैं उसको इसको कर देता हूं सब्सक्राइब किसी स्टोन को बीच से रसी ब जो कि हमारी टेंजेंट होती है वो ठीक ऐसे ही होती है अपने मैस में पढ़ा होगा इसलिए हमारा option नुबर सी सही हो गया था हमें option दी पढ़ने के ज़रत नहीं है क्योंकि option देखते है question number 5 an object is put one by one in the three liquid having different densities the object float with one by nine two by eleven and three by seven part of their volume outside the liquid surface in liquids of density d1, d2 and d3 respectively which of the following statement is correct इसमेंस आपको बताना है यह i think जो भी density वाले पार्ट आपके ncrt में दिया है उससे यह question दिया हुआ है तो मैं इसका मैं आपको बता जाता है d1 is smaller than d2 is smaller than d3 या जो भी d2 is greater than d1 and d3 is greater than d2 तो यहसे भी कर सकते हैं तो option d हमारा सही हो जाता है now next question question number 6 in the relation f is equal to gm gm1 into m2 by d square यह जो भी दिया हुआ है the quantity g तो यह जी कहां होता है यह आपको बता दू यह constant होता है इसका I think होता है 6.67 into 10 to the power minus 11 into 10 to the power minus 11 तो यह होता है अगर यह अगर गलत है तो आप मुझे पता है तो आप comment में जरूर बता कि कितना होता है अगर मैं सही हूं तो मुझे एक बाग confirm जरूर कर देना यह पढ़े बहुत टाइम हो गया है मुझे तो मैं ऐसे confirm नहीं हूं तो आप कमेंट में confirm जरूर कर देना ना कुर्शन नबर सी का option हम देखते हैं depend on the value of g at the place of observation is used only when the earth is one of the two masses the greatest at the surface of the earth the universal constant of nature तो यह हमारा option number d सही हो जाएगा question number 6 का तो ना नेक्स कुर्शन कुर्शन नबर 7 laws of gravitation gives the gravitational force between the earth and the point mass only the earth and the sun any two bodies having some masses तो यह हमारा हो जाता है two charge bodies only तो यह हमारा coulombs law का दिया हुआ है but option यह हमारा answer मिल गया question number 7 ना नेक्स कुर्शन कुर्शन नबर 8 the value of g in the law of gravitation depends on the mass of the earth only यह हमारा फिर से वहीं दे दिया सब्सक्राइब करेंगे तो जो भी फोर्स होता है आप सबसे पहले formula को लिख दे सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर हमारा four times increase हो जाएगा तो जो भी कुस्टन नमबर जो भी है हमारा nine इसका answer हो जाएगा option number b now next question देखते हैं question number 10 the atmosphere is held to the earth by gravity wind cloud earth magnetic field question number 10 का यहां पर साब साब दिख रहा है gravity gravity हमारे atmosphere को hold करके रखी अगर gravity नहीं होती हमारा जो एर जो atmosphere है यह सिस्टम हमारे चला गया होता अर्थ के पास से next question question number 11 oops the force of attraction between two point unit point masses separated by unit distance is called gravitational potential acceleration due to gravity gravitational field inverse gravitational constant f is called to g into m1 into m2 by r square the force attraction between two point masses separated by unit distance to unit distance का मतलब r की value हमें 1 लेनी है जो भी question number 11 इसका हो जाता है inverse gravitational constant m की जब पर 1 लेंगे m2 की जब लेते हैं तो force किसके equal होता है g equal हो जाता है तो आपके gravitational constant का यह definition हो जाता है तो आप इसे याद कर सकते हैं subjective question होते हैं उसमें पूछे जा सकते हैं now next question देखते है question number 12 the weight of an object of center of the earth of radius r is तो आपको यह NCRT examplar का question है तो question number 12 हो जाता है 0 weight of the object at the center of the earth जो भी earth है कोई भी यहां से अगर कोई भी force होता है उसके center से नापी जाते है अगर वहीं पर कोई object ले जागा हम चेक करें तो जीरो हो जाएगा now question देखते है question number 13 question number 13 हमारा हो जाता है an object weight 10 newton in air when emerged fully in water it weight only 8 newton the weight of the liquid displaced by the object विल भी तो जो भी weight of the liquid हो जो object के दुआर डिस्प्लेस होगा वो कितना होगा तापको बताना है question number 13 का ती हो जाता है 2 newton just because change in mass जितना है उतना ही हमारा weight हो जाएगा water next question question number 14 आप यहां पर देख लेंगे weight को हम नॉर्मल लाइफ में तो केजी में यूज करते हैं बट यहां पर आपको इस चैप्टर में weight का जो ऐसा unit है वो newton होता है बट जो केजी होता है वो mass का ऐसा unit होता है तो इसको आप देख लेंगे daily life से science हमारी अलग होती है next question question number 14 a girl stand on a box having 60 cm length 40 cm breadth and 20 cm width in 3 ways in which of the following cases pressure exerted by the box will be maximum when length and breadth from the base maximum when breadth and width from the base maximum when width and length of the base and option D the same in all the above 3 cases question number 14 है इसका हमारा answer हो जाता है option number B maximum when length and breadth from the base तो हमारा यह option सही हो जाता है next question देखते है question number 14 का option हमारा B होता है maximum when breadth and width from the base question number 15 an apple falls from the tree because of gravitational attraction between the earth and the apple if the f1 is the magnitude of the force exerted by the earth and the apple and the f2 is the magnitude of the force exerted by the apple on the earth then f1 is much very much greater than f2 तो आपको बताना है f1 बड़ा होगा यह f2 हमारा बड़ा होगा इसका हम साब-साब answer बड़ा सकते है question number 15 है उसका होगा f1 f2 are equal क्योंकि हमारा Newton third law होता है वो क्या होता है every action होता है equal and opposite reaction होता है कोई भी action होता है equal and opposite होता है इसका मतलब जितना force जो भी earth पे लगाया गया है उतना ही force है जो apple ने earth पे लगाया होगा जोनों एक दूसरे पे equal force लगाते है तो यह हमारा हो जाएगा यह बहुत ही confusing question था question number 15 था because बहुत बच्चे को लगता है जो earth है वो जादा force लगाती है इसलिए apple खिंचा चलाता है but mass में difference होता है but force दोनों एक दूसरे पे same ही लगाती है now next question देखते है question number 16 हमारा हो गया the acceleration due to gravity on the earth depends upon the mass of the body mass of the earth, shape and size of the body, volume of the body the acceleration due to gravity होता है वो क्या होता है mass of the earth depends करता है जो भी हमारा question number 16 हो गया option number B हमारा say हो गया next question देखते है question number 17 when a mango falls from the mango tree then only the earth attracts the mango only the mango attracts the earth both the mango and earth attract each other both the mango and earth repel each other option number C हमारा सही यहां पर दिख रहा है जो भी हमारा question number 17 है उसका option C हमारा सही हो जाता है तो दोनों एक दूसरे पर force लगाता है Newton turtle of motion यहां पर काम करता है gravitation में next question हो गया question number 18 when a sea float in sea water the weight of the water displace is greater than the weight of the sea the weight of the water displace less than the weight of the sea the weight of the water displace is equal to the weight of the sea it displays no water question number 18 है उसका answer हो जाता है the weight of the water displace is equal to the weight of the sea कोई tub रखते हैं अगर इसके अंदर कोई object रखते हैं तो यह उतना ही water displace करेगा जितना अगर weight आप इसमें under डालते हैं next question question number 19 the SI unit of pressure तो प्रेसर को जो SI unit होता है आप बहुत हो दो पास्कल जानते हैं बट आपको यहां पर आपको यह बताना है प्रेसर के असाइंट क्या होती है क्या होती है तो जो भी हमारा 90 है उसका हो जाता है option number C newton per meter तो हमारा next question देखते है question number 20 and यह हमारा last question होगा if the gravitational attraction of the earth suddenly disappear which of the flowing statement will be true weight of the body will become zero but the mass will remain same the weight of the body will remain same but the mass will become zero both mass and the weight become zero neither mass nor weight become zero यह जो हमारा question number 20 इसका option यह हमें सही लग रहा है the weight of the body will become zero but the mass will be same जो भी mass होता है वो independent of gravity होता है gravity कितना भी हो mass वे फर्क नहीं पड़ता है बट जो weight होता है weight का जो formula होता है वो force जो भी हमारा weight force is called to mass into acceleration हमारा था तो जो भी weight का formula होगा हो जाएगा mass into gravity तो जो weight होता है वो gravity पे डिपेंड करता है बट यह जो mass होता है यह constant होता है किसी भी planet पे आप चले जाएगे mass अपका सेम ही होगा तो यह change नहीं होता है आपको सारे question समझ में आए होंगे अगर आपने पुराने वीडियो नहीं देखें तो हमारे चैनल पे जाके जो नीचे description में लिंक दी हुई है वहाँ से जाके आप सारे वीडियो चैप्टर के देख सकते हैं तो अगले वीडियो में तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं वीडियो को लाइक करते हैं अगले वीडियो में तो टील देख के यार और बाबाई झाले वीडियो